मैं डॉक्टर Amit Bhatnagar, पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में सस्य विज्ञान विभाग में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ और इस चैनल के माध्यम से मेरा ये प्रयास है किसानों तक सही जानकारी पहुँचे ताकि उसका लाभ वो अपनी खेती में ले सके। आज जो मैं चर्चा करना चाहता हूँ ये है कि घास को मारने के लिए हम बहुत सारे Herbicides का प्रयोग करते हैं, शाकनाशी जिसको हम कहते हैं हिंदी में। इनको प्रयोग करने का सही समय क्या है? देखिए, अगर हम शाकनाशी को सही समय पर प्रयोग नहीं करेंगे तो हमें उसके अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। सामान्यतः हम शाकनाशी का प्रयोग तो करते हैं, लेकिन उसको हम सही समय पर नहीं डालते, जो उसको डालने का समय है, इस कारण से घास पर उतना प्रभाव नहीं होता है। जबकि दवाई अच्छी होती है, वो हर्बिसाइड अच्छा होता है, लेकिन उसके रिजल्ट्स अच्छे नहीं मिल पाते हैं। तो हमें याद रखना चाहिए कि शाकनाशी भी उस क्रॉप के लिए रिकमेंडेड हो, जो हम फसल बो रहे हैं उसी के लिए अनुशंसित हो, वो उतनी ही मात्रा डालें, लेकिन उसको डालने का समय भी हम ध्यान रखें कि हमें वो कब डालना है। आज मैं इसी बात पे चर्चा करूँगा। देखिए, बुआई के बाद जो हम हर्बिसाइड डालते हैं वो सामान्यतः दो प्रकार के होते हैं। एक बुआई के तुरंत बाद डालते हैं, जिन्हें हम प्री इमरजेंस हर्बिसाइड कहते हैं। दूसरे जो होते हैं, जो हम खड़ी फसल में डालते हैं खरपतवारों के ऊपर, जब फसल बड़ी हो जाती है पंद्रह बीस पच्चीस दिन बाद जब डालते हैं, उसको हम पोस्ट इमरजेंस बोलते हैं। इमरजेंस का मतलब यहाँ घास के निकलने से, इमरजेंस मतलब निकलना, जब घास निकलती है उसको इमरजेंस कहते हैं। प्री मतलब पहले, तो ये थोड़ा सा इंग्लिश का शब्द है, मतलब प्री पहले, इमरजेंस मतलब निकलना, किसका निकलना, घास का निकलना। तो ये जो हर्बिसाइड होते हैं घास निकलने से पहले ही हम डालते हैं। तो हमको कब डालना है, बुआई के वैसे तो हमें तुरंत बाद डाल देना चाहिए, जैसे ही हम करें बुआई करें उसके तुरंत बाद हम इसको डाल दें। और नहीं, अगर आप नहीं डाल पा रहे हैं तो दूसरे दिन डाल दें, नहीं तो तीसरे दिन तक डाल दें। तो तीन दिन तक आप डाल सकते हैं इसको, लेकिन आपको क्या करना है, उसी दिन डाल दें, जिस दिन बुआई करें उसी दिन डालें। तो लेकिन इस बात का ध्यान रखें, खेत में नमी होनी चाहिए। अगर नमी खत्म हो रही है तब इसका रिजल्ट नहीं आएगा। जैसे इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है पेंडीमेथलिन। तो जैसे आप बुआई करते हैं पेंडीमेथलिन को तुरंत डाल दीजिए, और अगर आप नहीं डाल पा रहे हैं तो अगले दिन डाल दीजिए, दूसरे दिन डाल दीजिए। तीन दिन तक आप डालना चाहिए। तीन दिन में डालेंगे तो उसके रिजल्ट नहीं मिलेंगे, अच्छे रिजल्ट तभी मिलेंगे आप उसको तुरंत डाल दें, क्योंकि नमी रहती है और जमीन के अंदर जो घास के बीज हैं जैसे ही वो जमते हैं वो तुरंत इसके संपर्क में आते हैं और खत्म हो जाते हैं। मान लीजिए ये हमारा खेत और यहाँ हमने ये पेंडीमेथलिन डाल दी, कोई या कोई प्री इमरजेंस एट्राजिन डाल दिया, ये भी प्री इमरजेंस हर्बिसाइड है, तो ये एक लेयर बना देता है पूरी ये हर्बिसाइड इसके ऊपर। अब घास के बीज कहाँ है, यहाँ पे है। अब जैसे ही ये बीज, ये दवाई थोड़ी नीचे आती है, नमी रहेगी, तुरंत मिट्टी इसको पकड़ लेगी, और जैसे ही ये बीज जमेगा, बीज जैसी जमेगा इसकी जो जड़ें निकलेंगी तुरंत इसके संपर्क में आएँगी। जैसे ही ये निकल के ऊपर को आएगा या, या दवाई इसकी जड़ों के संपर्क में आएगी, तुरंत ये घास खत्म हो जाएगी। तो तभी इसका नाम प्री इमरजेंस, मतलब प्री पहले, इमरजेंस मतलब अंकुरण, अंकुरण निकलने, इसके निकलने से पहले ही तुरंत इसको हमें प्रयोग करना है घास के निकलने से पहले। अगर घास के निकलने के बाद हम डालेंगे, जैसे पेंडीमेथिन या एट्राजिन को घास निकलने के बाद डाल रहे हैं, तब इसका कोई इतना रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो आपको ध्यान रखना, जो भी प्री इमरजेंस हर्बिसाइड है वो आपको तीन दिन के अंदर डाल देना चाहिए। तो जब भी आप कोई हर्बिसाइड खरीदें तो दुकानदार से जरूर पूछ लेना चाहिए कि ये भैया प्री इमरजेंस है या पोस्ट इमरजेंस है। तो अधिकतर जो हर्बिसाइड आते हैं पोस्ट इमरजेंस आते हैं, कुछ प्री इमरजेंस हर्बिसाइड है। तो आपको ये पता होना चाहिए ये प्री इमरजेंस है या पोस्ट इमरजेंस है। तो प्री इमरजेंस हर्बिसाइड आपको कब तक डालना है, तुरंत बाद डाल देना है आपको। और कोशिश ये करें आप शाम के समय इसको डालें, ताकि जो रात की जो ओस है या नमी है वो खेत में बनी रहे और ये दवाई अपना अच्छा प्रभाव डाले। अगर दोपहर में डालेंगे तो गर्मी से इसका प्रभाव कम हो जाता है, क्योंकि उड़ने लगती है और उतना अच्छा रिजल्ट नहीं रहता। तो आपको तीन दिन के अंदर तक डालना है और शाम के समय आप डालेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और नमी बहुत अच्छी होनी चाहिए खेत में। अगर सूखे खेत में डालेंगे तो इसका कोई प्रभाव नहीं होगा। सामान्यतः ये होता है सूखे खेत में बुआई कर देते हैं, फिर दवाई डालते हैं तो उसका कोई रिजल्ट नहीं आता है। दूसरे तरह के जो होते हैं वो होते हैं पोस्ट इमरजेंस। पोस्ट मतलब बाद में, इमरजेंस मतलब निकलना, घास निकलने के बाद इसको डालना है। अब देखिए इसको डालने का जो होता है, मान लीजिए अब घास जम गई आपकी, पत्ती इसमें निकलनी, घास बड़ी हो रही है, मान लीजिए घास अलग अलग तरह की घास है ये, मान लीजिए अब आपको इस दवाई डालनी है। अब बहुत तरह के पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड आते हैं, टू फोर्टी तो बहुत ही कॉमन था, पहले होता था। अब जैसे आइसोप्रोट्रॉन है, अब गेहूं में मैट सल्फरॉन मिथाइल है, सल्फोसल्फरॉन है, क्लोडोनोफॉप है, टेम्बोट्रॉन है, टॉप्रामिजॉन है, बहुत सारे हर्बिसाइड हैं जो पोस्ट इमरजेंस होते हैं। अब हम इसको कब डालना है, बीस दिन बाद डालना है, पच्चीस दिन बाद डालना है, दस दिन बाद डालना है, तीस दिन बाद डालना है। देखिए ये दिन पर निर्भर नहीं करता है। सामान्यतः ये कहते हैं कि पंद्रह बीस पच्चीस दिन पर डालना चाहिए। ये निर्भर करता है घास कितनी बड़ी है। जब घास में हमारी तीन से चार पत्ती की अवस्था हो, तीन से चार, अधिकांश घास में जब तीन से चार पत्ती की अवस्था हो तभी हमें इसका प्रयोग करना चाहिए। क्यों? अगर इसके ऊपर मतलब घास बड़ी हो गई, मानो सिर्फ छह सात पत्ती आ गई, तब ये दवा उतना असर नहीं कर पाएगी, क्योंकि घास के अंदर भी कुछ हार्डीनेस आ जाती है, उस दवा उतना असर नहीं कर पाती। अगर मान लीजिए दो तीन ही पत्ती अभी निकली है, मान लीजिए घास अभी छोटी है और आपने इसको डाल दी, तो होगा क्या, अभी सारे बीज तो जमे नहीं है कुछ जो फिर अगर आप दवाई डाल देंगे तो क्या होगा, जो बाद में निकलने वाले जो खरपतवार है उन पर असर नहीं करेगी। दूसरा, जब ये घास छोटी है और आपने दवाई डाल दी तो अधिकांश दवाई कहाँ जाएगी, जमीन पे जाएगी। जबकि ये पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड का होना चाहिए, घास की जो पत्तियां उस पर होना चाहिए। प्री इमरजेंस का होना चाहिए, मिट्टी पे होना चाहिए, मिट्टी पे पूरी सतह बनानी चाहिए। पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड का होना चाहिए, घास की पत्ती पे जब तक नहीं पड़ेगा तब तक ये असर नहीं करेगा। तो अच्छा असर तभी आएगा जब ये घास की पत्तियों पड़े। तो अब ये क्या होगा, जब तीन, अधिकांश तीन से चार पत्ती अवस्था होंगे तो कुछ एक से दो पत, तो एक से दो पत्ती की अवस्था पे भी होंगे, कुछ बहुत छोटे भी होंगे। तो जब ऐसी स्थिति में आप हर्बिसाइड स्प्रे करेंगे तो सबको कवर कर जाएगा। अब मान लीजिए आपने जल्दी कर दिया, अभी दो या तीन ही पत्ती आई हैं, तो कुछ दवाई जमीन में चली जाएगी और जो बाद में निकलने वाले खरपतवार है उन पर वो असर नहीं करेगी। तो ये जो अवस्था होती है ये घास में अधिकांश जो आपकी जो घास निकल रही है उसमें तीन से चार पत्ती आ गई हो। अब ये अवस्था अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग आती है। अगर बारिश बहुत अच्छी हो रही है, ज़मीन की फर्टिलिटी बहुत अच्छी है, तो ये अवस्था बीस दिन में भी आ जाती है। अब मान लीजिए कि कुछ जगह पे ये पच्चीस दिन पे आती है, कुछ पे तीस दिन पे आती है। अगर वीड बहुत ज़्यादा है तो ये अवस्था पंद्रह दिन पे भी आ सकती है। अगर खेत में आपकी खरपतवार ज़्यादा है और बारिश अच्छी हो रही है, खाद आपने अच्छी डाल रखी है, तो अब ये जो अवस्था होती है बीस से पच्चीस दिन पे सामान्यता आती है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि कब हमको देखना है कि जब हमारा वीड निकल गया हो लेकिन बहुत बड़ा नहीं हुआ हो। इस बात का भी ध्यान रखें, अगर वीड बहुत बड़ा हो गया, घास बहुत बड़े हुए, तभी असर नहीं करेगी और फ़सल को भी नुकसान कर सकती है ऐसी स्थिति में। तो आपको ये ध्यान रखना है, प्री इमरजेंस आपको बुआई के तुरंत बाद डालना है। मैक्सिमम लिखा है मैंने ये, मैक्सिमम तीन दिन तक जा सकते हैं, अधिकतम है ये। ऐसा नहीं कि आपको तीन दिन पर डालना है, ये अधिकतम, इसको आप माने अधिकतम है ना, आपको उसी दिन डाल देना है। और ये आपको डालना है तीन से चार पत्ती की अवस्था में, और ये अवस्था हर क्षेत्र में अलग अलग आती है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि जो अधिकांश जो हमारे हर्बिसाइड आ रहे हैं पोस्ट इमरजेंस होते हैं, आपको यही देखना, अपने खेत में निरीक्षण करना है, देखते रहना है फ़सल में। जैसी अधिकांश घास में तीन से चार पत्ती हो तब आपको डालना है, तब ये अच्छा असर करेगी, बहुत सारे वीड्स को कंट्रोल कर लेगी। तो आप इस तरह से प्रयोग करेंगे तो आपको Herbicides के बहुत अच्छे रिजल्ट्स नजर आएँगे और अच्छा खरपतवार नियंत्रण होगा। आशा है मेरी बात आपकी समझ में आई होगी। इसी तरह के लेक्चर्स के लिए कृषि किसान प्लेलिस्ट को देखिए और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं हुआ किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।